नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का priyankakmckitchen में। आज हम बनाएंगे कुंदरी की मसालेदार स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी रेसिपी, जो कि बनाना बहुत ही इजी है। चलिए तो आज की सुपर टेस्टी रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे कुंदरी, जिसे हमने साढ़े सात सौ ग्राम लिया है। इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे और पोंछ लेंगे। फिर इसे अच्छे से कट कर लेंगे। इसे दोनों साइड से काट कर हटा देंगे और बीचों बीच चीरा लगाएंगे। इसके दो ही भाग हमें करना है, ज़्यादा भाग नहीं करना है। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में इतना स्वादिष्ट लगता है दोस्तों कि आप बार-बार बनाना पसंद करेंगे। देख सकते हैं मैं कैसे काट रहा हूँ, ऐसे ही आप भी काट लीजिएगा। दोनों साइड से दो-दो चीरा लगा लीजिएगा। देखिए ऐसा ही हम सारे कुंदरी को अच्छे से कट कर लेंगे। पूरा हमारा कुंदरी हमारा कट चुका है। चलिए तो ले चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे हम रख देंगे कढ़ाई, इसमें डालेंगे तेल और तेल के गर्म होते ही हम कुंदरी को डाल देंगे। अच्छे से इसको हमें भून लेना है। इसको सॉफ्ट होने तक हमें फ्राई करना है। ढककर पाँच मिनट पकाना है। पाँच मिनट बाद हमने ढक्कन को हटाया और फिर से इसे मिक्स कर लेंगे। इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। नमक इसलिए अभी डालेंगे क्योंकि कुंदरी अच्छे से पक जाएगा और सॉफ्ट हो जाएगा। देखिए, और फिर हमें ढककर पाँच मिनट और पकाना है, पूरा गोल्डन ब्राउन होने देना है। पाँच मिनट बाद हमने ढक्कन को हटाया और ये लीजिए कितना अच्छा पूरा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अच्छे से कुंदरी भी पक चुका है। इसको और दो सेकंड के लिए चला लेंगे और फिर इसे हटा देंगे। फिर हम रखेंगे कढ़ाई वही वाला और उसी में डालेंगे तेल। तेल को गर्म होते ही इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा। जीरा को चटकने देंगे और फिर लेंगे हम दो प्याज को अच्छे से पीस लिया है। आप चाहे तो बारीकी से काट भी सकते हैं, लेकिन इससे ग्रेवी बहुत ही अच्छा और थिक होता है, इसीलिए हमने प्याज का इस्तेमाल किया है। इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से हमें भूनना है क्योंकि इसमें का कच्चापन ख़त्म होना चाहिए। फिर लेंगे हम लहसुन का पेस्ट एक बड़ा चम्मच और इसमें डाल देंगे। इसको भी दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेना है और फिर इसमें मसाले यूज करेंगे। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच डालेंगे जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर। फिर डालेंगे हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और सारे को अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें पानी का यूज नहीं करेंगे क्योंकि ये प्याज में ही अच्छे से मसाले हमारा पक जाएगा, आप देख सकते हैं। और फिर इसे ढककर एकदम लो फ्लेम पर हमें सात से आठ मिनट पकाना है। सात से आठ मिनट बाद हमने ढक्कन को हटाया और फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब बीच-बीच में चलाते रहिएगा, नहीं तो ये नीचे से लग भी सकता है। और फिर इससे भुने हुए मसाले अच्छे से हमारे पक चुके हैं तो हम लेंगे ये फ्राई किया हुआ कुंदरी, इसमें डालकर दो से तीन मिनट और हमें इसमें पका लेना है।
देख सकते हैं ये अच्छे से पक चुका है। फिर हमें अच्छे से दो से तीन मिनट बाद इसमें हमें डालना है पानी। पानी अपने ग्रेवी के अनुसार से डाल सकते हैं। हमने एक कटोरी पानी लिया है क्योंकि मुझे थिक ही चाहिए, आपको ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो ज़्यादा पानी का यूज कर सकते हैं। देख सकते हैं कितना अच्छा हुआ है हमारा रेसिपी दोस्तों, बहुत ही थिक हो गया है ये ग्रेवी। लेकिन मुझे सूखा ही चाहिए, इसलिए मैं कम ही पानी डालूंगी। फिर इसे ढककर हमें पाँच मिनट हाई फ्लेम पर पका लेना है। और पाँच मिनट बाद हमने ढक्कन को हटाया और ये लीजिए कितना अच्छा हमारा सुपर टेस्टी रेसिपी बनकर रेडी हुआ है दोस्तों, है ना बहुत ही टेस्टी रेसिपी। और दो मिनट हमें पका लेना है, थोड़ा सा और सुखा लेना है। आप अपने ग्रेवी के हिसाब से रख सकते हैं, मुझे और भी थिक चाहिए। दो मिनट पकाने के बाद हम करेंगे गैस को बंद कर देंगे। और ये लीजिए हमारा सुपर टेस्टी कुंदरू का सब्जी बनकर रेडी हो गया है, जिसे दाल चावल पराठा पूरी किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। चलिए तो इसे अब हम सर्व कर लेते हैं। देखिए कितना स्वादिष्ट हमारी रेसिपी बनकर रेडी हो गई है दोस्तों, है ना बहुत सी स्वादिष्ट। प्लीज़ वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा क्योंकि मेरा अगला वीडियो आप तक पहुंच सके। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।